हरे कृष्णा, मैं कृष्णवंदना JagannathKitchen में आप सबका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। आज हम एक ऐसी खीर बनाने वाले हैं जो आपकी कमजोरी भी दूर करेगी, साथ ही आपकी शुरुआती माइग्रेन प्रॉब्लम है तो आप इसे ज़रूर लें। ये माइग्रेन को कंट्रोल भी करेगी और आपको चक्कर आते हैं या आप जब भी, भी पढ़ते टाइम सिर झुकाते हैं तो आपको उस दौरान चक्कर आए तो आप एक बार ये खीर ज़रूर लें। चलिए देखते हैं इसको हमें कैसे बनाना है। सबसे पहले हमें 10 मुनक्के लेने हैं। मुनक्के बीज वाला होता है, किशमिश में बीज नहीं होता है। यहाँ एक टुकड़ा गोला लिया था मैंने, उसको काट लिया है और 10 ही बादाम। इनको हमें रात भर भिगाना है या आप 7 से 8 घंटे भी भिगा सकते हैं। और इसके अंदर जब ये फूल जाएगा तो छोटे-छोटे से इसमें बीज निकलते हैं। अब यहाँ आप इसको आधा ग्लास पानी डाल के गला दें। दूसरा बाउल लें, दूसरे बाउल में आप 1 चम्मच पोस्त के बीज लें। पोस्त के बीज आपको मार्केट में मिल जाएंगे। तो यहाँ मैंने 2 चम्मच लिया है क्योंकि मैं 4 लोगों के लिए बना रही हूँ ये खीर। अब इसमें हम पानी डालेंगे और इनको ढक देंगे। ये मैंने पूरा रात भर भिगाया है, आप चाहें तो 7 से 8 घंटे ही भिगाएं। अब देखिए ये हमारा अच्छे तरीके से फूल गया है। तो अब हमें क्या करना है, बादाम को छीलना है और गोले के ऊपर से छिलका निकालना है। और देखिए पोस्त के बीज भी हमारे यहाँ अच्छे तरीके से गल गए हैं और मुनक्के भी अच्छे तरीके से फूल गए हैं। पोस्त के बीज को आप एक छलनी लें और इस तरीके से छान लें। अब आपका ये लास्ट में बचता है तो उसमें थोड़ा सा पानी डाल के आप वापस इसको छलनी में छान लें। ये बहुत ही महीन होते हैं, इनको आप डायरेक्ट नहीं कर सकते हैं और ये बहुत ही गुणकारी भी होते हैं। ये वाली खीर आप पढ़ने वाले बच्चों को ज़रूर दें और इसको आप माइग्रेन के दर्द में 7 से 8 दिन लगातार लें सोते टाइम। तो यहाँ हमने जार लिया है, जार में सबसे पहले पोस्त के बीज ऐड करे हैं। अब हम अपने बादाम छील लेते हैं। बादाम हमारे छिल गए हैं। अब हमें क्या करना है, गोला को लेना है और इसका जो ये काला काला हिस्सा है ना, इसको बस इस तरीके से हटा देना है हल्का हल्का चाकू की सहायता से। और इसके भी हमें और टुकड़े करके जार में ऐड करने हैं। ये मुनक्का है, मुनक्का देखिए पूरे तरीके से फूल गया है और इसके अंदर देखिए इस तरीके से बीज होता है, जबकि किशमिश में बीज नहीं होता है। मुनक्का खून बढ़ाता है और इसको हमें अपनी डाइट में शामिल करना चाहिए। यहाँ हमें आठ से दस बादाम ऐड करने हैं, मनक्के ऐड करने हैं। बादाम और मनक्का हमने सेम लिए हैं दस दस और अपना गोला ऐड करना है। आप चाहें तो इनके साथ में एक साबुत इलायची भी भिगा सकते हैं रात में। मैं रात को भिगाना भूल गई थी तो इसलिए मैं यहाँ इलायची पाउडर ऐड कर रही हूँ, लेकिन आप इलायची गला दें रात को यदि आपके पास हो। और अब इसमें हम दूध ऐड करेंगे और इसका बिल्कुल स्मूथ पेस्ट तैयार करना है हमें। अब इसको हमें पीसना है। ये खीर बहुत ही टेस्टी होती है, आप एक बार बनाएंगे इसको बार-बार बनाना पसंद करेंगे और साथ में ये बहुत हेल्दी है। तो इसका पेस्ट तैयार हो गया है। अब हमें लेनी है एक कढ़ाई। कढ़ाई गरम हो जाए अच्छी तरीके से, उसके बाद हम यहाँ एक चम्मच घी ऐड करेंगे। अब घी को हमें गरम करना है। इसमें अब हम अपना पेस्ट ऐड करेंगे और इसको हमें बिल्कुल लो मीडियम गैस पर लगातार पाँच मिनट भूनना है। और ये बिल्कुल जो कढ़ाई का तला छोड़ देगा और एक साथ इकट्ठा हो जाएगा। आप ये वाली खीर एकादशी में भी ले सकते हैं। और यहाँ मैंने पहले ही एक गिलास दूध निकाल के रख दिया है। अब देखिए लगभग हमारा भुन गया है। अभी इसको हमें तीन मिनट और भूनना है। बस आपको इसको लगातार चलाना है, ये तले में ना लगे। बच्चे पढ़ाई के दौरान कमजोरी फील करते हैं, उनके सिर में दर्द होता है, तो आप इसे ज़रूर दें। साथ में डॉक्टर को भी दिखाएं। माइग्रेन का शुरुआती दौर होता है तो उसमें हमें बादाम, पोस्त के बीज इनका सेवन करना चाहिए, लेकिन यदि माइग्रेन की स्टेज बढ़ गई है तो आप डॉक्टर को भी दिखाएं और साथ में ये खीर भी लें। ये खीर आपको शाम को बनानी है और सोने से पहले बच्चों को देना है। याद रखें, पानी उन्हें पहले ही पिला दें, खीर खाने के बाद में उनको पानी नहीं पिलाना है। ये है इसका मेन नुस्खा। और देखिए अब हमारा ये इकट्ठा हो गया है और अच्छी तरीके से भुन भी गया है। तो आप याद रखें कि पानी आप पहले ही पिलाएं बच्चों को और फिर उनको खीर खिला के सुला दें। खीर के एक घंटे बाद पानी चलेगा, आप दे सकते हैं यदि प्यास लगती है बच्चे को तो। अभी क्या है, इसमें हमें दूध ऐड करना है।
और ये अच्छी तरीके से इस तरीके से खट्टा हो जाए, उसके बाद आपको इसमें दूध ऐड करने के बाद इसको अच्छी तरीके से मिक्स करना है। तो इसको मिक्स करने में थोड़ा सा टाइम लगेगा, तो इसी तरीके से आप चला के हल्के हल्के हाथ से इसको प्रेस करें। और यहाँ तकरीबन हमारे पाँच से छः मिनट ही इसको बॉईल करना है दूध के साथ में। है ना कितना आसान ये खीर, और साथ में ये बहुत ही ताकतवर होती है। अब इसमें हमें आधा कप चीनी ऐड करना है और इसको अच्छी तरीके से मिक्स करना है। और आपको याद रखना है कि जो गैस का फ्लेम है आप लो ही रखें, लो गैस पर ही इसको अच्छी तरीके से चीनी को मिलने दें। और उसके बाद में इसको हमें तीन से चार मिनट और पकाना है। यदि आपकी खीर गाढ़ी हो जाए तो आप उसमें दूध मिला सकते हैं। और इसको हमें गुनगुना ही बच्चों को देना है, ये ठंडी करके हमें नहीं खानी है। लेकिन आप व्रत में बना रहे हैं तो आप इसको बिल्कुल ठंडा करके ले सकते हैं। माइग्रेन में आपको इसे गुनगुना ही लेना है। अब हमारी खीर बन गई है, सर्विंग बाउल में हमने निकाल लिया है। इसमें मैं थोड़े से चिरौंजी डाल रही हूँ, आप इसको स्किप भी कर सकते हैं, ऑप्शनल है बिल्कुल। और ऊपर से इसको बस यूं ही सजाने के लिए केसर के रेशे डाल देंगे कुछ, और इसको ठंडा होने देंगे। ठंडा होने के बाद तुलसी दल रखेंगे, उसके बाद ही जगन्नाथ जी को ऑफ़र करेंगे। आपको इसमें बस यही याद रखना है कि माइग्रेन में आप लें या कमजोरी हो आप ले सकते हैं इसको। और उसके अलावा भी ये खीर आप एकादशी व्रत में ले सकते हैं। और देखिए हमारी डिलीशियस खीर बनके तैयार हो गई है। तुलसी दल रखें, जगन्नाथ जी को ऑफ़र करें। जैसा खाएंगे अन्न वैसा होगा मन, इसलिए शुद्ध और सात्विक प्रसाद लें। हरे कृष्णा।